नमस्कार दोस्तों, तो मार्केट का मंडे में को क्रैश होना लगभग तय है, कोई डाउट मत रखिएगा। बट ये क्रैश ही है जो आपको अमीर भी बना सकती है, एक्चुअली में आपको पैसा कमाने में मौका दे सकती है। देखिए अपॉर्चुनिटी जरूर है, आप मिस करेंगे कि आप लेंगे, ये आपका खुद का डिसीजन है। अगर आप लेना चाहते हैं तो कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं, करीबन करीबन छह स्टॉक्स हैं जो कि आपको फ्यूचर में बहुत अच्छा बेनिफिट देंगे। आज तो गिरेंगे वो, मार्केट में कुछ भी बचना बहुत मुश्किल है मंडे के दिन में, ये तो ध्यान रखिएगा। बट हाँ देखिए, सबसे पहला होगा के पी I T technologies. देखिए स्टॉक बहुत दमदार है, स्टॉक में कोई कमी नहीं है, टाटा एलेक्सी के लेवल का स्टॉक है। बट हाँ अभी गिरावट होनी तय है। स्टॉक देखिए 700 के लेवल से 500 के लेवल पे करेक्ट होके आ चुका है। अगर ये आपको 500 से नीचे के लेवल पे मिलता है, 450 के राउंड मिलता है, तो बहुत अच्छे लेवल पे मिलेगा। तो ये एक स्टॉक है जो कि मंडे के दिन अगर आप बाय ऑन डिप की स्ट्रेटेजी अपनाएं जिस स्टॉक के अंदर, देखिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट बाय ऑन डिप मैं तो जरूर करने वाला हूं इन स्टॉक्स के अंदर, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा होगा इन्फो एज। इन्फो एज देखिए 7000 के लेवल से करेक्शन करके आया छत्तीस सौ तिरासी। स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर मान लो रिसेशन आता है, नौकरियां जाती हैं, कुछ भी होता है, इस स्टॉक को तो फायदा ही है, नौकरी डॉट कॉम है इसके पास, तो कोई दिक्कत नहीं है। 3300 के लेवल पे खरीदने का बहुत अच्छा मौका होगा, बाय ऑन डिप रखिएगा। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ध्यान रखिएगा। अगला स्टॉक होगा इंडिया मार्ट इंटरमेश। इंडिया मार्ट देखिए 9000 के लेवल से करेक्शन करते करते अब बयालीस सौ चार हज़ार के लेवल पे आ चुका है। ये लेवल बहुत सही लेवल है। देखिए करेक्शन होनी थी स्टॉक्स के अंदर, ये कोई बात नहीं है। अगर मार्केट में सारी जगह करेक्शन हो रही है, अगर युद्ध के कारण और जो भी इश्यूज हैं, तो ये भी होने थे। अगला होगा L I C. L I C देखिए अब आएगा ये नीचे 700 के नीचे आते ही बहुत अच्छे लेवल पे आ जाएगा, 650 अगर 700 के लेवल पे आपको मिलता है तो बहुत अच्छा लेवल। कंपनी में कोई कमी है? कोई कमी नहीं है। एल आई सी इंडिया की सबसे बड़ी कंपनीज में से एक है, तो प्रॉब्लम कोई है नहीं। अगला होगा एमटार टेक्नोलॉजीज। देखिए ये भी 2500 के लेवल से करेक्ट होकर 1400 लेवल पे आया और ये वो स्टॉक्स हैं जो कि ग्रोथ स्टॉक्स हैं, फ्यूचर में इनकी जरूरत है। ऐसा कोई स्टॉक नहीं है जिसके फंडामेंटल्स खराब हों या कोई प्रॉब्लम हो, बस मार्केट करेक्ट हो रही है, मार्केट गिर रही है तो उसके साथ गिर रहे हैं, तो और कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाय ऑन डिप की स्ट्रेटेजी आप इन स्टॉक्स पे अपना सकते हैं, कोई रिकमेंडेशन नहीं फिर कहूंगा, बट स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं। अगला होगा लेटेंट व्यू। ये थोड़ा खतरनाक शेयर है बट आपको रिटर्न्स अच्छे दिला सकता है एक साल के अंदर। तो एक साल का प्रोस्पेक्टिव अगर कोई लेके चलता है तो इन स्टॉक्स में खरीदारी कर सकता है, अपनी खुद की जिम्मेवारी पे ध्यान रखिएगा। बट स्टॉक्स बहुत शानदार हैं, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हैं, अच्छे स्टॉक्स हैं, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं दोस्तों अगर आप बाय।